बोचपुरी एक्ट्रिस का फैशन में कोई जवाब नहीं है यहां तो बॉलिवूड एक्ट्रिस को भी फेल कर देती हैं लेकिन जब पढ़ाई की बात आती है तो सचमुच यह सभी को फेल कर देती है जी हां आज हम बात करेंगे बोचपुरी के कुछ ऐसी हसीनाओं की जो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है आज के समय में आप उन्हें अनपढ़ हसीनाएं भी कह सकते हैं लेकिन यह तोड़ा बेतुका लगेगा इसलिए कम पढ़ी लिखी कहेंगे और हम आपको बताएंगे कि इनका कम पढ़ा लिखा होना भी इनके सक्सेज में बाधा नहीं बना तो पहले नाम आता है काजल रागवानी जी हां पहले हम बात करते हैं काजल रागवानी की इस गुजराती बाला ने स्कूल में अपने प्रतिभा का लोहा मनवाया लेकिन आपको पता है यह सिर्फ 10 तक ही पड़ी है उसके बाद थेटर और फिल्मों तका रुजान इसका दर रहा कि पढ़ाई बीच में ही छूड़ गए लेकिन ताजुप की बात है कि पढ़ाई इनके सक्सेज में बाधा कभी नहीं आए आगे बढ़ते हैं अक्षरा सिंग जी हां अपनी ये राजपुता पाना गर्ल बोजपुरे की टॉपमोस एक्ट्रिसेस में से एक हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि अक्षरा ने भी ज्यादा पढ़ाई नहीं की है पहुत कम उम्र में ही अक्षरा ने फिल्में जोईन कर ली और उसके बाद उन्होंने फिर स्कॉलेज का रुख नही अब आगे बढ़ते हैं अंजना सिंग जिया नेक्स्ट राजपुताना गयल और आपको बता दें जी हां यह भूजपुरी की एक मात्र ऐसी एक्ट्रिस हैं जिनके लिए आप कह सकते हैं सीज आउटस्टैंडिंग जी हां सीज आउटस्टैंडिंग विकोज ओफ परफॉर और अपने एक्टिंग से भरपूर फिल्में की हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि अंजना ने भी पढ़ाई जादा नहीं की हैं और उन्हीं की तरह उनकी बेस फ्रेंड शुभी शर्मा ने भी जादा पढ़ाई नहीं की हैं शुभी के लोग दिवाने हैं लेकिन र भी पढ़ाई के मामले में थोड़ी सी थोड़ी सी धील दी है अपने आपको उन्होंने 12 तक ही पढ़ाई किया और उसके बाद फिल्मों में ऐसी आई एसी आई कि टीवी सीरियल्स और फिल्मों की जान बन चुकी है और आज कल ये भोजपूरी की बहुत ही सक्सेसफुल एक्ट्रसेस में से एक गिनी जा रही है वैसे भोजपूरी में ऐसी कई एक्ट्रसेस हैं जिन्होंने अपने पढ़ाई पर भी ध्यान दिया और अपने स्कूल कॉलेजेस में टॉप की स्टुडेंट रही है उसमें से आमरपाली दूबे, पाखी हेगडे, मधू शर्मा, रिंकू घोस जैसी कई बड़ी बहतरी कित्रियां रही हैं जिन्होंने अपने स्कूल में टॉप भी किया है, बोजपुरी जगत की होटर मसालेदार वासिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल दभूली है